अवयद चराब के खिलाफ लगातार कारेवाई जारी है इसी इक्रम में बरोरा थाना शेत्र में लगजरी गाड़ी से भारी मात्रा में अवयद चराब बरामत हुए है जानकारी देते वे बागमारा SDPO पुरुशोत्तम कुमार ने बताया कि वर्या पोलिस अधिक्षक के निर्देश पर जिले में चलाई जा रहा है वाहन चेकिंग अभियान के दारान सफेद रंग के फोर्ड एंडिवर गाड़ी से 50 लिटर का 20 गैलन जिसमें लगभग 1000 लिट जैसा तरल पदात भरा हुआ जब्त किया गया जिसकी अनुमानित कीमत लगभग 2 लाख रुपए है उसको जब्त किया गया है शेत्र में अवैर चराब और नशे के सामानों की विग्री के खिलाफ पुलिस की कारिवाई निरंतर जारी रहेगी वरिये पुलिस अदिक्षट धनवाद के गुप्ति उचना के अधार पर दिनांग 6-10-2024 तो रातरी करीब एक बजे के पास लेडी डुमर पुल के समीप जो है हम लोग के द्वारा वहान चेकिंग लगाया गया था इस क्रम में जो है एक ये फोट इंडेफर गाड़ी और इसके साथ साथ इसमें जो अन्य काटून है अंग्रेजी शराब जिसमें बना करके इनके द्वारा उसको भीडा जाता बाहर और महुआ देशी महुआ शराब भी कुछ साथ में बरामत किया गया है तो निश्यत रूप से यह हम लोगों के द्वारा एक अच्छी निश्यत रूप से पूरे अभी दुर्ग अपुजा को लेकर के शराब के विरूद पूरे धनबाद जिला में अभियान चलाया जा रहा है अवे शराब के विरूद और इस पर अभी निरंतर रूप से शहप हमारी शलते हैं करीब एक हजार लीटर जो है स्पिरिट है पच अभी पता चला है अभी पता चला है अनुमानित प्रीमत इसकी हम लोग दो लाग रुपे के करीब हो गया अंग्रेजी शराब पांच छोटे बॉतल में ती जो मुझे लग रहा है या तो इनका सेंपल था या यह लोग महुआ सराब आपका 20 लीटर जा जब यान रात्री करीब एक बजे के आसपास चलाई गई थी अंधेरे का फाइदा उठा कर चालक भागने में सफल रहा वही फोर्ट एंडिवर गाड़ी किसकी है और इसमें कौन-कौन लोग शामिल ह इसकी जानकारी में पुलिस जुड गई है